गोड इबनिंग फ्रेंड थर्टी थ्री फीट थर्टी थर्टी थ्री फीट फेशिंग नॉर्थ टू बी एज के का प्लान यह रहाँ एक स्क्रीन पर आपके सामने तो चलिए आके बढ़ते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं ग्राउन फ्लोर फर्स्ट फ्लोर के साथ साथ में फ्रॉंट एलिबेशन का भी प्राबधान किया गया है तो ग्राउन फ्लोर में एज पर रिक्वाइर्मेंट दो बेडरूम पुजा घर डाइनिंग हॉल किच्चेन ट्वाइलेट एस्टेर केस के साथ साथ फ्रॉंट फ्रांडा का भी प्राबधान किया गया है इधर से आप फेसिंग नौर्थ है इधर से इंट्री लेते हैं यहाँ से यहाँ तक साथ फिट चार इंच की चोराई में गेट रखा गया है आप सुविधान उसार इसे बढ़ा सकते हैं और यह स्टेप से हैं सामने में यह फ्रॉंट टेलिवेशन जो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक साथ फिट पांच इंच है मुचाई से लिंटर हाइट तक ग्रिल प्रॉबाइट करना है इस साथ में यहाँ पर आइरन गेट लगाएं उसके बाद में यह डाइनिंग हाल देख रहा हैं जो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 12 फिट इंच है जबकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 8 फिट 2 इंच है इस साथ में पुजा घर दिया गया है जो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 6 फिट और इस जगा से लेकर के इस जगा तक 8 फिट 2 इंच है पुजा घर में एक पीछे और एक आगे खिर्की दिया हुआ है पीछे वाले खिर्की का साइज रखा हुआ है एक पीट आठ इंच चौड़ाई में 2 फिट 6 इंच से शुरू होकर 7 फिट तक जाएगा जबकि ये फ्रॉंट में दिया वाव विंडो 2 फिट 6 इंच वाइड है 2 फिट 6 इंच वाई 4 फिट 6 इंच डी वन का साइज रखा हुआ है 3 फिट वाई 7 फिट का उसके बार में ये अगनी कोन में कीचेन है जैसा कि आप देख रहे हैं यहां से लेकर के यहां तक 8 फिट और इस जगह से लेकर के इस जगह तक 6 फिट है इसमें भी दो विंडो का प सिल लेवल 5 फिट रहेगा जबकि दूसरा 3 फिट वाई 4 फिट 6 इंच रखना है उसके बाद में ये पैसेज है 3 फिट की चवराई में इस साइड में ग्राउन फ्रोर में आप एक डोर प्रोवाइड कर सकते हैं चुकि प्लोट के नॉर्थ और साउथ दोनों साइड में रोड है तो इसमें भी सुविदा अनुसर कहीं से आप इंट्री के लिए जगह रख सकते हैं उसके बाद में ये टोयलेट है जो कि यहां से लेकर के यहां तक 4 फिट 6 इंच है और इस चगह से लेकर के इस चगह तक 6 फिट है इसमें एक बेंटिलेटर देना है बेंटिलेटर का साइज रखना है 2 फिट 6 इंच वाई 1 फिट 3 इंच और ये संसेड है 1 फिट 3 इंच की च चकासा इसका हुई साइज है खुब्सूरत सा यहां से लेकर के यहां तक 12 फीट है जबकि इस जगह से लेकर के इस जगह तक 10 फीट 3 इंच है इसमें पीछे साइड में दो खिरकियां दी गई है दोनों का साइज है फोर फिट फोर फिट शिक्स इंच यह बुलू क्लर में इस्टिफनर्स देख रहे हैं जो की पिलिंथ लेवल तक आकर कथम हो जाएगा उपर नहीं ले जाना है इसको उसके बाद में यह रहा है आपका आगे वाला बेडरूम इसका भी साइज बहुत अच्छा यहां से ले करके यहां तक 10 फीट और इस जगह से ले करके इस जगह तक 14 फीट है इसमें दो खिरकी देना है इधर फस्चिम साइड से दोनों का साइज दिया हुआ है 3 फिट 4 फिट 6 इंच का नेखिर की का प्रापधान किया गया है सभी जगह संसेड की चोड़ाई रखी हुई है 1 फिट 3 इंच चोड़ाई में और ये आपका एस्टियर केस है जैसा कि आप देख रहे हैं यहां से इंट्री लेते हैं दोनों फ्लाइट की चोड़ाई 3 फिट 6 इंच में है ट्रेड की चोड़ाई 10 इंच है जबकि राइजर 6 इंच है तो ये था ग्राउन फ्लोर का प्लान ये सभी जगह में दर्शा दिया गया है यहां जैसे देख रहे हैं आप 2 फिट 8 इंच यहां से यहां का डिस्टेंस दो फिट 1 इंच यहां का डिस्टेंस सिम्लरली यहां 3 फिट 2 इंच है और इस जगह भी 2 फिट 1 इंच आ रहा है इस जगह पर 3 फिट 2 इंच है जबकि यहां से लेकर के यहां तक 6 पीट आ रहा है, सामने में ये लिंटर हाइट पर संसेट प्रोभाइट करना है, ये भी 1 पीट, 3 इंच की चोड़ाई में रखें, इसे आएगा यहां से, और यहां तक, लेंडिंग आप देखी रहें, यहां से लेकर के यहां तक 7 पीट है, और इस जगह से लेकर क इस जगह तक 3 पीट, 5 इंची है, अब यही रहा है आपका, फर्स्ट फ्लोर प्लान, सेमी है, कोई बतलाव नहीं है, यह, वही कीचेन, पुजाघर, डाइनिंग हॉल, फ्रॉंट वरांडा, बेडरूम, पहला दूर्सा बेडरूम, और यह स्टेर केस, और साथी साथ, चलते चलते, एक नजर, फ्रॉंट एलिवेशन पर भी देते हैं, तो यही आपका, फ्रॉंट एलिवेशन, बन करके आ रहा है, यह डार्क लर में देख रहा है, यह यहाँ वाला पोर्शन है, यह, दो फिट, 6 इंच की चोड़ाई में, जबकि इस साइड व लुटू है, टू फिट, 6 इंच बाई, 4 फिट, 6 इंच का, ग्राउन फ्रॉर, और फास्ट फ्रॉर में, और यह आपका, इंट्री है, ग्रफ फ्रॉर में, डी का साइज, 3 फिट, 6 इंच बाई, 7 पिट रखा हुआ है, और यह सामने वाले रूम में, दिया हुआ, दोनों ख कि इसका मोटाए ती नीचे रखना है तो यह फ्रेंट ही था ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट प्लोर के प्लान के साथ साथ में फ्रांट टेलिवेशन मिलते हैं नए प्लान के साथ तैंक यू